अलो स्टुडेंट्स, गुड आप्टरनून, से गुड आप्टरनून ट्रीचर, अवारी ओल, अला पाई, वैरी पूर, सो स्टुडेंट्स, सब लोग ने प्रेयर एं नैशनल आंथम किये, सबसे पहले हम लोग को लेक्चर के पहले क्या करना है, लिंक ओपन करके, प्रेयर नैशनल आंथम डेली करना है, स्टुडेंट्स, आपको तीछे टे डेली याद दिलाते तो आपको डेली करना ही है, तैन, नेक्स्ट, हम लोग के कहां तक नंबर कम्लिट हुए, हम लोग को पर्स्ट उनिक टेस था, हम लोग ने 10 नंबर तक कम्लिट किये, तैन, उसके सब लोग पैंसील एरेजर एंड बुक निकाल के स्टार्ट कीजे मेरे साथ ना वाट इस टेड़ आज की डेड़ के स्टुडेंट्स, बने एटी, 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 एट, आबर सब्जेक ने मैं, अमनों को सबसे पहले नंबर कम्सा करते है, नंबर थर्टी, एलेवन तुवल अम लोग ने कम्लिट किये थे न, अब लोग को करना है नंबर 13, के वान त्री, 13, एला, रड़ी, सब लोग ने बुख्स निकाले न, आफको मेरे साथ ही लिखना है, ओके, स्टार्ट, स्टार्ट करें, फर्स्ट कॉर्म में, वाल थ्री, वान थ्री, 13, क्या भूलते इसको, 1, 3, 13 11, 12 13 1, 3, 13 complete सबको ओगया next again 1, 3, 13 say and write students सबको मेरे साथ बोल के ही लिखना है 1, 3, 13 again 13 11, 12, 13 अपको यह बोल के ही लिखना है जितना आप बोलो के उतना आपको अच्छे से ही याद रहेगा 1, 3, 13 again 1, 3, 13 अपको पूल पेज़े कम्पिट करना है 1, 3, 13 अपको अपको मेरे साथ ही यह कम्पिट करना है again 1, 3, 13 जैसे टीचर बोल के लिखना है वैसे आपको भी बोल के ही लिखना है जा सब्सक्राइए्स क्टीचर बोल रहे लिखना है मंपकर्य। 30, again, 1, 3, 30, complete, again, 30, say and write students, अबको बोल-बोल के ही लिखना है, 1, 3, 30, 30, again, 1, 3, 30, 1, 3, 30, last one, सबका complete हो गया है, last line हम लोग complete करें, again, 1, 3, 30, 13, again, number 13, 11, 12, and 13, okay students, अबको समझ में है, 1, 3, 30, तो आपको यह होंगो कितने टाइम्स करना है, 2 times, okay, complete, अबको यह 1, 3, 30, के बाद हम लोग का और एक number complete करना है, कौन सा है, 1, 4, 14, okay, तो पहले हम लोग 13 complete करेंगे, then, 1, 4, 14, सबको neat and clean, अच्छे writing में लिखना है, 1, 3, 13, then, 1, 4, 14, अब हम लोग स्टाट करेंगे, number, 1, 4, 40, okay, सबको समझ में आरा है, न, students, अभी हम लोग को करना है, number, 14, okay, अबर टोपिक ने में इस number, 14, okay, 11, 12, 13, then, 14, 1, 4, 14, स्टाट करें, 1, 4, 14, okay, 4 आता हैंगे, सबको लिखने के लिए, कैसे लिखते हम लोग, slanting line, slipping line, and 1 standing line, okay, 1 के लिए हम लोग ने कहा दिये, standing line, and 4 के लिए, slanting, slipping, then, standing line, 1, 4, 14, क्या बोलते हैं, इसको, 14, number, 14, again, say and write students, number, 14, okay, 1, 4, 14, इस्टे पहले लोग ने कौसा number किया था, 1, 3, 13, then, this number is, 1, 4, 14, again, number, 14, complete, 1st line सबकी complete हुए, next line, 1, 4, 14, okay students, सब लोग लिखरे हुए, मैचे साब, 1, 4, 14, okay, again, number, 14, okay, 1, 4, 14, complete, again, 1, 4, 14, full page हम लोग को, 1, 4, 14, number, complete करना है, okay, 1, 4, 14, again, 1, 4, 14, again, 1, 4, 14, again, 1, 4, 14, again, 1, 4, 14, number, 14, say and write students, सबको बोल बोल के लिखना है, 1, 4, 14, again, 1, 4, 14, okay, again, 1, 4, 14, number, 14, complete, जैसे टीचर बोल बोल के लिखरे है, वैसे आपको भी बोल के ही लिखना है, okay, 1, 4, 14, okay, again, 14, 1, 4, 14, number, 14, complete, 1, 4, 14, again, number, 14, last one, number, 14, और ये भी आपको उम्बो कितने टाइम करना है, 2, time, okay, how many time, 2, time, okay, students, सबको समझ में है, number, 1, 3, 13, and 1, 4, 14, okay, तो सबसे पहले मैं आपको एक न्यूस बताने वाल हूँ, जैसे मैंने पहले भी लेक्षर में बताया है, कि जैसे हम लोग का एडुमेक्स लेबल B, book 1 हम लोग का complete हो चुका है, तो अभी हम लोग को semester के लिए, बुक नमबर 2 और 3 कम्पेट करने, कौनसे कौनसे, ये बुक नमबर 2 एडुमेक्स, लेबल B, book नमबर 2, और बुक नमबर 3, ये हम लोग को ये portion हम लोग को semester में complete करना है, तो जब तक हम लोग को book 2 कम्पेट नहीं होता है, लेबल B, book 2, सब लोग को book open करना है, ओके, ना open page number 20, page number 20, ये page open किची है, सब के पास book है ना, तो ये page open किची, book number, page number 20, ओके, book number 2, यहां पर क्या दीए students, थीक एंड थी, ओके, थीक एंड थी, थीन मतलब क्या, पत्लाता और थीक मतलब, मोटा, ओके, यहां पर देखो, दो स्टिक दी है, यहां पर जो फर्स स्टिक है, जो छोटी एकदम पत्ली है, उसको क्या बोलते, थी, जो बड़ी वाली मोटी सी दिये उसको क्या बोलते है ठीक ओके नौ मैं यहाँ पर ड्रॉव करती हूँ तो यह कुन सी है ठीक फोटी सी है ना पतली सी तो यह क्या है तीनच अपकाई है ठीक और यह कुन सी है ठीक, यहाँ पर तो रोब डिये तो यह बाला ठीक है और यह ठीन है पतला सा रोब पसी तो आपको यह तोपिक अच्छे सी समझना है Thin and Thick Thin means पतला सा और Thick means मोटा सा तो आपको ये भी हूंगब करना है ये जो 2 candles दिये Color the Thick candle Thick candle, Thick means Thick means students क्या बता है मैंने, मोटा तो आपको मैं आपको दिया Color the Thick candle तो इसमें से Thick कौन सी है, मोटी कौन सी candle है This one No, this one तो आपको ये candle हो क्या करना है Color करना है Page No.20 ये ये candle हो क्या करना है Color करना है ये कौन सी है Thin ये Thick ricsकी पर क्या दिया и color the Thick candle तो इसके लिए भी आःए candle को क्या करना है Color करना है Ok Students कौन सी बुक मैं देख़गे Book No.2 Page No.20 यह समझ के लेना है then हम लोगों यह candle को color करना है अच्छे से color करके मुझे send कीजे सिर्फ यही page करोगे न तो teacher ने क्या सिखाया आज number 13 and 14 and then thin and thick stick thin और thick का मतलब बता है ठीक है students अच्छे से समझ में आज आज सबको आपको यह अच्छे से revise करनी ही okay तो इसके आगे के numbers हम लोग next lecture में करेंगे okay students now bye thank you take care